आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो क्वेश्चन है यहाँ बोला है कि जो मोमेंट है CH_3F, CH_3Cl, CH_3Br का आपको बताना है। देखो अगर मैं dipole moment की बात करूँ तो बेसिकली dipole moment हमें क्या बताता है, किसी भी जो आपका कोई केमिकल सब्सटेंस है वहाँ पे जो आपका बॉन्ड, केमिकल बॉन्ड बना है उसकी पोलैरिटी बताता है। तो हम क्या बोल सकते हैं, पोलैरिटी ऑफ केमिकल बॉन्ड। हम क्या बोल सकते हैं उसको, polarity of chemical bond. Dipole moment हमें क्या बताता है, पोलैरिटी बताता है किसी भी केमिकल बॉन्ड की। अगर आपका कोई मॉलिक्यूल है, मतलब कोई सब्सटेंस है, वो जितना ज़्यादा आपका पोलर होगा, जितना ज़्यादा वो आपका पोलर होगा उतनी ही उसकी क्या होगी, dipole moment भी होगी। ठीक है, अब देखो अगर मैं बात करूं पोलैरिटी की, तो पोलैरिटी कब डिफरेंस, कब जनरेट होती है, जब मेरा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का जो डिफरेंस है वो ज़्यादा आए, जितना इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस होगा वो उतना ही पोलर होगा। ठीक है, और दूसरी चीज़, हम dipole moment को ऐसे भी निकालते हैं, Q into D, Q is the charge, D is the distance between their centre. Okay, जैसे कि अगर इस तरीके से मुझे यहाँ पे अगर HCl गिवन हो तो ये जो इनके सेंटर से ये वाला डिस्टेंस होता है इसको हम D कंसिडर करते हैं। ठीक है, अब देखो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो हमें क्या गिवन है यहाँ पे CH_3F, उसके बाद आपको क्या गिवन है यहाँ पे CH_3Cl, एंड हमें क्या गिवन है यहाँ पे CH_3Br। ठीक है, तो देखो क्या होता है यहाँ पे आपको बेसिकली फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन इस तरीके से गिवन है, और मैं आयोडीन भी कंसिडर कर लूँ तो जैसे जैसे आप डाउन द ग्रुप जाते हो तो क्या होता है आपका नंबर ऑफ शेल्स बढ़ती है, हमारी नंबर ऑफ शेल्स बढ़ती है। नंबर ऑफ शेल जब बढ़ती है तो उसकी वजह से आपका क्या होता है कि जो प्रोटॉन और आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन का डिस्टेंस है वो भी बढ़ता है, तो इसकी वजह से मेरा अटोमिक साइज बढ़ेगा। मेरा क्या होगा, अटोमिक साइज इंक्रीज होगा, यानी कि मेरा फ्लोरीन का साइज सबसे छोटा होता है। ठीक है, और जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है वो डिक्रीज होती है। अब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, it is basically the tendency to attract the shared pair of electron, tendency to attract shared pair of electron. जो शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनको अट्रैक्ट करने की टेंडेंसी। ठीक है, जैसे अगर मैं इस तरीके से HF बोल रही हूँ आपको, ठीक है, अब देखो ये हो गया, और लेट सपोज मैं HBr बताऊँ आपको, ये आपका हो गया। ठीक है, यहाँ पे ये फ्लोरीन और ये H है, ठीक है, H सेम है, ब्रोमीन बढ़ रहा है, ब्रोमीन का साइज बड़ा है। तो देखो यहाँ पे हम क्या देखते हैं, जैसे जैसे साइज बढ़ रहा है आपका ये वाली चीज़, ये डिस्टेंस बढ़ रहा है, जब डिस्टेंस बढ़ रहा है तो जो ये शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे इनको अट्रैक्ट करने की टेंडेंसी भी कम हो जाएगी, इनको अट्रैक्ट करने की टेंडेंसी भी कम होगी, तो यानी कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है वो कम हो रही है, तो फ्लोरीन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव। अब देखो यहाँ पे ये वाला ग्रुप तो सेम है, अगर मैं बात करूँ तो ये वाली चीज़ तो इन सभी में सेम है, ठीक है। अब फ्लोरीन सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो देखो यहाँ पे जो हमारा ये आपका कुछ इस तरीके से है, ठीक है, यहाँ पे तीन तीन आपके हाइड्रोजन लगे हैं। अब अगर मैं dipole मोमेंट के डायरेक्शन दिखाऊं तो वो मेरी कहाँ से कहाँ आती है, मोर इलेक्ट्रोपॉजिटिव एटम से लेस इलेक्ट्रोपॉजिटिव एटम की तरफ, इलेक्ट्रो पॉजिटिव एटम की तरफ जाती है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे देखो ये इलेक्ट्रो, अगर इनकी बात करूँ तो ये वाला मोर इलेक्ट्रोपॉजिटिव है, ये वाली चीज़ यहाँ पे, ये यहाँ पे, और यहाँ पे आपका फ्लोरीन इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो ये इस तरीके से। तो ये वाली चीज़ तो डायरेक्शन सब में सेम आएगी। अब हम अगर सिर्फ मैं C और F की बात करूँ, इसीलिए मैं यहाँ पे सिर्फ किसकी बात कर रही हूँ, सी एफ, सी एल और आपका सी बी आर, ठीक है। इनकी अगर मैं बात करूँ तो देखो फ्लोरीन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, ठीक है। अभी अब ये इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ये अपनी तरफ खींचेगा ज़्यादा, तो इस पे पार्शियल नेगेटिव आएगा और इस पे पार्शियल पॉजिटिव आएगा, ठीक है। तो पोलैरिटी जनरेट हो रही है तो dipole मोमेंट क्या होगा, इंक्रीज होगा। बट देखो तो अब अगर हम देखें तो फ्लोरीन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो हमने अभी बताया था कि पोलैरिटी जितनी ज़्यादा dipole मोमेंट उतना ज़्यादा, तो आपका सबसे ज़्यादा किसका आना चाहिए, CH_(3)F का आना चाहिए, फिर आपका CH_(3)Cl का आना चाहिए, एंड देन आपका CH_(3)Br का, अकॉर्डिंग टू इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। बट देखो मैंने आपको ये भी बताया था कि जो dipole मोमेंट है वो डिस्टेंस पे भी डिपेंड करता है, ठीक है। क्योंकि यहाँ हमने लिखा था ना क्यू इंटू डी, यहाँ पे मैंने लिखा था कि ये मेरा डिस्टेंस पे भी डिपेंड करता है। तो क्या होता है कि जो आपका फ्लोरीन का साइज़ काफ़ी स्मॉल होता है, इसका जो साइज़ है, फ्लोरीन का जो साइज़ है ना वो काफ़ी ज़्यादा स्मॉल होता है, इस वजह से यहाँ पे जो dipole मोमेंट है वो इसके कंपैरिजन में कम हो जाता है, क्योंकि Cl का साइज़ बड़ा है इससे, इसके कंपैरिजन में, तो ये डिस्टेंस बढ़ेगा तो dipole मोमेंट बढ़ता है, तो इसके केस में डिस्टेंस फेवर कर जाता है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे हमारा पहला जो आएगा वो CH_(3)Cl, उसके बाद आपका CH_(3)F, बट फिर आएगा आपका CH_(3)Br। ये सिर्फ इन्हीं के केस में, इस दोनों के केस में होता है due to its small size, but electronegative भी है तो वो फैक्टर भी है, इसीलिए ये हमारा Cl के बाद आता है और Br के पहले आता है। तो ये वाला हमारा इसका dipole मोमेंट का ऑर्डर हो जाएगा, ठीक है। तो अगर हम अपने ऑप्शंस देखें तो आपका कौन सा ऑप्शन है, देखो फ्लोरीन का ज़्यादा बोल रहा है तो रॉन्ग, क्लोरीन के बाद फ्लोरीन आएगा क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी उसकी ज़्यादा है, वो डोमिनेट करती है ब्रोमीन से, ठीक है। तो ये भी नहीं है, थर्ड करेक्ट है, फोर्थ भी रॉन्ग है, तो थर्ड हमारा राइट आंसर है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।